तो जी क्या हाल है आप सभी लोगों के एक बड़ आप लोगों का फिर्शिस होगते मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों के अपने यूट्यूब चैनल पर तो आज अपन बाइक लेके आए हैं वह अने वाली है आपकी ड्यूक 200 मयानी की अपनी KTM ड्यूक 200 तो इससे प हाजिदा हूँ ऐसी कुछ आप लगोगो जो सारी ड्यूक्स KTM की बाइक्स में कीज आती है वह सारी वाली कीब मिलेगी सेकंड कलर ऑप्शन जो है वह इसका यह है आपका ब्लैक और वाइट और उस वाले में जो है वह है ब्लैक और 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 अलोई वील्स का कलर दोनों म दोनों कलर में आप लोगों को औरेंज ही मिलने वाला है तो ऐसा कुछ इसका फ्रेंट अपने को लुक मिलता है यह अपने LED में ड्याल आजाते हैं दोनों साइट पर बाकी अपना हैलोजन वाला है लेम्प आजाता है जो सेम लुक की अगर आप बात करोगे तो 125 और 200 का दो वो 125 और यह 200 हो जाती है तो पावर का डिफरेंस आप लोगों को पता हिए कितना होने वाला है और जादा दोनों में प्राइस डिफरेंस भी नहीं है प्राइस डिफरेंस के अगर आप बात करो ना तो कोई 25-30,000 रुपए का कोई फरक है बाकि अगर आप लोगों का बजट अलाओ करें तो 125 से अच्छा चोईस आप लोगों का यह वाला प्रोड़क्ट हो सकता है डिउक 200 और डिउक 200-200 के अंदर थोड़ा जादा फरक है प्राइस डिफरेंस उनमें थोड़ा जादा जाता है अपने को इंजन डिस्प्लेस्मेंट के अगर बात करें एंजन कैपिसिटी की तो 199.5 सीसी का दो सो सीसी का आपको पावर एंजन मिलता है जो की पावर प्रड्यूस करता है आपका 25 बीच बीच और टॉर्क रहता है इसका 19.3 बीच अनम का तो फ्रंट डिस्क के अगर आप बात करोगे तो 300 mm की डिस्क मिलती है आप लोगों को अपना डियू के 125 में और 200 में भी तो यह चीज सेम है रियर वाली डिस्क जो है वह भी 230 mm की दोनों में ही मिलती है ABS की अगर आप बात करोगे तो इसमें dual channel ABS मिलता है, 125 में आप लोगों को single channel ABS मिलता है, तो ऐसे सब कुछ यह है, दोनों में Bosch का ही अपने को मिलेगा, और जो अपना इसका चेचिस की बात करें, इसमें जो मिलेगा, Duke 200 में वो अपने को मिलेगा, split steel television frame, और weight की बात करें, तो weight ह इसका 150 kg, without fuel, और fuel tank capacity जो है, इसकी अपनी है, वो है 13.30 की, तो यह सारी जो भी details ही बाई के बारे में, वो ही, अब आप लोगों को बात करते हैं, मोटा मोटा का, आप लोगों अगर शोरूम विजिट कर रहे हो, दोस्तों आप प्लान कर रहे हो, तो आप लोगों को क्या क्य चीज़े देखोगे, तो चलो फ्रेंट से शुरू करते हैं, तो फ्रेंट में अपने को मटगार मिलेगा, वो अपने को dual shade में मिलेगा, मतलब आपको body color और पीछे वाला area जो है, वो आपका mat finish में मिलेगा, वील्स के अगर आप बात करो, तो MRF के इसमें टायरे मिलते हैं, यह कुछ इस टाइब का अपना स्टिकरिंग इसमें मिल जाएगी, WP का आप लोगो इसमें, अपसाइड डाउन वारा जो suspension मिलता है, वो मिलेगा, इसका suspension के लिए यहाँ पर एक covering भी दी हुई है, ताकि यह डस्ट से अपना जो भी मिट्टी वगेरा हो पीछे की तरफ से, उससे आप लोग इसको बचा सकों, तो इस ऐसा सब कुछ यह है, यह अपना radiator grill आ गया और इसी में अपना जो की coolland भी फिल होगा, यहाँ पर अपनी ड्यूक दोसों की अपने को stickering मिल जाती है, बाकि यह दोसों से का engine आई गया, तो जो इसमें जो frame है, वो half, जो split वाला जो और जो इसका दूसरा color option है, उसमें अपने को पीछे वाला part जो है, वो white मिलेगा, इसमें यह orange है, तो यह वाला अपना कुछ difference हुआ, बाकि अपने यह वाला अपना brake lever आगे, दो इसमें tire अगर आते हैं, जैसा कि सारी, अपना duke 250 में भी यह ही है, आगे और पीछे, मतलब split दो पार्ट में, तो यह आते हैं, बाकि यह चीज, यह अपना जो tire agar है, यह removable है, जो अपनी पीछे की tilt ID है, यह भी screw से removable है, इसको भी आप लोग ना, aftermarket tilt ID लगवा सकते हो, बाकि जो पीछे का तीनों गाड़ियों का view है, वो सेम है, यह अपनी 200 है, यह आप की 200 है, और सेम यही, Duke 125 का भी आप लोगों को मिलने वाला है, बाकि तीनों में ही अपने को, जो पीछे जो मिलेगा, वो monoshock suspension अपने को इसमें मिलेगा, silencer, exhaust जो है वो आपका यहां है, Duke 125 में भी नीचे ही है, बाकि बस जो exhaust का फरक है, वो आपना 200 में आ जाता है, तो 200 एक इस टाइप से जो आप लोगो, डाइसों में जो मैंने इस से पहले वाले वीडियो में, इंजन, यह अपना MID, जो भी, मीटर वगएरा के सारे console के जो function दिखाए दे, वो ही सारे इसमें भी है, यह अपना ignition switch, जो भी इसमें भी टैंक पर ही है, बाकि हैंडल, बार का जो यह है, फिनिश यह 125 वाली, मतलब, इजिली है, आपका अगर आपकी हाइट है, फाइव, नाइन, फाइव, टैन, तो नॉर्मल है आप लोगों के लिए, यह सारे अपने switches में भी eliminative मिलेंगे, यह अपना high beam, low beam, यह आपका pass वाला switch आगया, यह अपना indicator का, यह अपना horn आगया, kill switch और start वाल तो ऐसा सब कुछ अपना यह होने वाला है, यह अपना आपका साड़ी कार्ड आगया, बाकी जो नीचे का जो पूरा process जो आप body line देखोगे, तो 125 और 200 का, same यह अप लोगों को होने वाला है, तो इसके बाद जो एक वीडियो शूट में करने वाला हूँ, वह होने वाला है अपना डियूग 200 और 125 का comparison वाला वीडियो, वह भी आप लोगों को इसी के next देखने को मिल जाएगा, एक चीज इसमें जो आप लोगों को अच्छी चीज देखने को मिलेगी, वह यह जो अपने दोनों लिवर है, इस पे ही cut देखने को मिलेगा, ताकि आपकी bike अगर गिरत पर गए हुए हो, तो काफी useful लगेगी, तो जी यह था अपना एक डियूग 200 का easy language में आपका एक walkaround वीडियो, तो तीनों जो डियूग का अपना line up है, 125, 200 और 200, इस तीनों का चैनल पर वीडियो आप लोगों को देखी चुका हो, अगला जो वीडियो होने वाला है, जैसे क डियूग 200 और 125 का comparison वीडियो एक आपके लिए मैं अभी बनाने वाला हूँ, और अपना ये हस परना अगर भी एक वीडियो शूट करना है, तो चलो, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, इसी के next day, वीडियो अच्छा लगा हो, तो आप लोगों को पता ही, आप लोगों को क किस बाइक या किस कार पर चाहिए, तो वो भी अपन पूरी कोशिश करेंगे कि अपन उसको वीडियो को बना सके, तो चलो, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, जितने के लिए टेक केर एंड ड्राइव सेफ,